So today we're going to start with a crash course of Punjab. तो बेसिकली आपकी टेंटेटिव डेट जो है that will be after two months. तो आपके पास दो महीने का समय है कि आप अपने क्रैश कोर्स की तैयारी कंप्लीट कर सकें एंड आप अपने जुडिशियल एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन को आप अच्छे तौर से कंप्लीट कर सकें। बट इस प्रिपरेशन के अंदर आपको सबसे पहले कुछ चीज़ों को आपको एनालाइज करना है, समझना है, उसी के बाद ही हम अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कभी भी आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को स्टार्ट करते हैं तो आपको दो तीन एस्पेक्ट्स को याद रखना है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पंजाब जुडिशियल एग्जामिनेशन में क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं। हर स्टेट का एक डिफरेंट पैटर्न होता है क्वेश्चंस को पूछने का। कई states directly bare act based पूछते हैं, कई स्टेट्स प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं, कई स्टेट्स थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस पूछते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दिल्ली के अंदर अपेयर हो रहे हैं तो वहां पर आप देखेंगे more of a problematic questions पूछे जाते हैं। जब आप राजस्थान और मध्य प्रदेश की तैयारी करते हैं तो direct bare act based questions आते हैं, प्लस जजमेंट राइटिंग भी आती है। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं in relation to order writing, judgment writing. But जब हम पंजाब हरियाणा की बात करते हैं तो पंजाब हरियाणा के अंदर बेसिकली थ्योरेटिकल क्वेश्चंस ही पूछे गए हैं। तो किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने से पहले हमें सबसे पहले इस चीज को एनालाइज करना है कि दैट उस स्टेट में उस सब्जेक्ट के क्वेश्चंस किस प्रकार पूछे गए हैं कि सो that हमारी 60% ऑफ the preparation उसी डायरेक्शन के अंदर हो। बट हमें ये याद रखना है कि ये एग्जामिनेशन अनप्रेडिक्टेबल है, तो इसलिए हम टोटली रिलाई नहीं कर सकते कि किस एग्जामिनेशन का जो पैटर्न रहा है फ्यूचर में भी वो उसी पैटर्न के ऊपर ही क्वेश्चन पूछेंगे, वो बदल सकते हैं। छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। पंजाब के अंदर आज तक कभी ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग के ऊपर क्वेश्चन नहीं आया है, आज तक कभी नहीं आया। अगर आप लास्ट एग्जामिनेशन को देखते हैं 2019 का, उसमें चार्ज फ्रेमिंग पे क्वेश्चन था and that was the very first time कि चार्ज फ्रेमिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। उसी तरीके से अगर आप पंजाब हरियाणा की हिस्ट्री देखते हैं तो आप देखेंगे कि पंजाब हरियाणा के अंदर आज तक कभी भी सीपीसी के अंदर प्लेंट ड्राफ्टिंग पे क्वेश्चन नहीं आया, बट 2012 के अंदर प्लेंट ड्राफ्टिंग के ऊपर क्वेश्चन था कि draft plaint in relation to malicious prosecution. तो सबसे पहले आज हम अपने लेक्चर के अंदर देखेंगे कि पंजाब हरियाणा के अंदर कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं फ्रॉम 2010 टू 2019।
उसके बाद हम देखेंगे, एनालिसिस करेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स के ऊपर उनका ज्यादा फोकस रहा है मेंस के अंदर। उसके बाद फिर हम अपनी सीआरपीसी को तीन भागों में बांटेंगे। पहला भाग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर प्रोबेबिलिटी 80% है, दूसरा भाग जिसकी प्रोबेबिलिटी 50% है और तीसरा भाग जिसकी प्रोबेबिलिटी 20 टू 30% है। और उसी के बेसिस के ऊपर हम अपनी एनर्जीज को उस टॉपिक्स के ऊपर लगाएँगे। जुडिशियल एग्जामिनेशन के अंदर आपके पास हमेशा तीन प्रॉब्लम्स आती हैं। Whenever you prepare for judicial examination, खासकर मेंस के लिए, तो आपको तीन मेन दिक्कतों का आपको देखना पड़ता है। सबसे पहली प्रॉब्लम ये आती है व्हाट टू राइट, आपको क्या लिखना है। दूसरा आती है हाउ टू राइट, आपने कैसे लिखना है। और तीसरा आता है हाउ टू कंप्लीट। तो इन तीन एस्पेक्ट्स के लिए व्हाट टू राइट ये हमारा मेंस का क्रैश कोर्स है कि आपको एक टॉपिक के अंदर लिखना क्या है, INTRODUCTION में क्या लिखना है, कंक्लूजन में क्या लिखना है, बॉडी में क्या लिखना है। हाउ टू राइट ये हम अपनी आंसर राइटिंग पैटर्न के अंदर देखेंगे कि अगर एक प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चन 10 मार्क्स का आ रहा है आप उसको कैसे लिखें, अगर वही प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चन 5 मार्क्स का आ रहा है आप उसको कैसे लिखें। आपने पंजाब हरियाणा में देखा होगा, खासकर पुराने हरियाणा एग्जामिनेशन को अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर आप एनालाइज करेंगे जो क्वेश्चन कायदे से 20 नंबर का बनता था उन्होंने 10 नंबर का पूछ लिया। उन्होंने पूछ लिया कि grounds of eviction of tenant क्या है और उनको 10 मार्क्स में लिखें। 2013 की अमेंडमेंट जो हुई है आईपीसी के अंदर उसको 10 मार्क्स में लिखें। अब you just have one and half page और 2 पेजेस टू राइट। इतनी बड़ी अमेंडमेंट्स, इतने बड़े टॉपिक को आप 10 पेज के अंदर 10 मार्कर के लिए कैसे लिखेंगे? ऑन द अदर हैंड कभी कभार वो आपसे ऐसा टॉपिक पूछ लेते हैं जो 5 मार्कर क्वेश्चन नहीं बनता है, but still they ask you ना 10 marker question. For example, they have asked you the difference between a landlord and owner's definition. कि लैंडलॉर्ड और ओनर की डेफिनेशन के अंदर क्या डिफरेंस है in relation to the rent act. तो हमारे पास सबसे पहली प्रॉब्लम ये आती है और इसको लिखना कैसे हम वो सीखेंगे। टाइम मैनेजमेंट थर्ड, हम उसको भी पढ़ेंगे, देखेंगे कैसे करनी है हमने। उसके लिए एक ही तरीका है, दैट इज टेस्ट। तो मेन एग्जामिनेशन के अंदर आपको पहले, सबसे पहले हमने देखना है कि सीआरपीसी हमारा पहला टॉपिक है किसको हमने स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कौन से कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हम आपको ये भी दिखाएँगे कि उनकी टेंडेंसी क्या रही है, उनकी डिफिकल्टी लेवल कितना रहा है क्वेश्चंस का। तो मैं क्वेश्चंस रीड आउट नहीं करूँगा, मैं आपको सिर्फ पासिंग रेफरेंस में दिखाऊँगा, आप घर में जाकर उनको रीड आउट कर सकते हैं questions. Let's have a look.
तो अगर हम क्वेश्चन आस्क के अंदर देखते हैं, सबसे पहले मैं आपको 2010 के अंदर जो जुडिशियल एग्जामिनेशन हुआ था उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, लेट्स हैव अ लुक। पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था that was about the various rights of the person who is arrested. तो मतलब कि अगर एक इंसान किसी की अरेस्ट होती है उसके क्या अधिकार हैं। तो सीआरपीसी के अंदर एज सच अधिकारों को कहीं पे लिखा नहीं गया है, बट उसके लिए हमारे पास जजमेंट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं। ये टेक्निकली क्वेश्चन उसी के ऊपर ही पूछा गया था। इसके अंदर एक और छोटा सा क्वेश्चन भी पूछा गया था, इसका एक सेकेंड पार्ट था कि आर्म्ड फोर्सेस की अरेस्ट के लिए क्या प्रोटेक्शन है। अगर हम सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, second question was in relation to a complaint case जहां पर कंप्लेनेंट एब्सेंट हो जाता है। तो इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा था कंप्लेंट केस के अंदर एब्सेंस ऑफ कंप्लेनेंट के बारे में पूछा था कि what will be the consequences of the absence of the complainant at the stage of trial. अगर हम थोड़ा सा आगे देखते हैं, इसके अंदर कुछ और क्वेश्चन भी पूछे गए थे। एक क्वेश्चन चार्ज फ्रेमिंग के ऊपर था, एक क्वेश्चन अगर हम ध्यान से देखते हैं रिकॉलिंग ऑफ विटनेसेस के ऊपर था कि कॉलिंग एंड रिकॉलिंग कैसे होता है। एक क्वेश्चन इन्होंने सेक्शन 311, 311 ए पे पूछा था, that is about taking of specimens. And lastly इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा था that was about limitation period. तो मतलब कि अगर हम गौर से देखते हैं तो सन 2010 में सीआरपीसी में सिर्फ यही क्वेश्चन आए थे और इनकी वेटेज थी 60 मार्क्स की। अगर आप गौर से देखते हैं इन 60 मार्क्स के अंदर कोई भी टॉपिक एज सच इंपॉर्टेंट नहीं था अरेस्ट के टॉपिक को छोड़कर। यस, अरेस्ट का टॉपिक हम कहते हैं कि it's a very important topic, mains के लिए इंपॉर्टेंट है, हाँ उसके ऊपर एक क्वेश्चन था, बट अगर आप बाकी के क्वेश्चंस को देख रहे हैं, एक क्वेश्चन सेक्शन 311 ए पे है, क्या जेएमआईसी स्पेसिमेंट्स ले सकता है हैंडराइटिंग के। दूसरा क्वेश्चन सेक्शन 311 में है, एग्जामिनेशन एंड री एग्जामिनेशन के ऊपर। तीसरा क्वेश्चन चार्जेस के ऊपर है, जॉइंडर ऑफ चार्जेस के ऊपर है। चौथा क्वेश्चन लिमिटेशन पीरियड पे है, 467 टू 473 के बंच के ऊपर है। एंड एक question non appearance of complainant के ऊपर है। तो अगर आप यहां पर गौर से देख रहे हैं कोई भी क्वेश्चन प्रॉब्लमैटिक नहीं है, सारे के सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और वेटेज रही है 60 मार्क्स की, राइट। अगर हम थोड़ा सा आगे और देखते हैं, सन 2012 में हमारे पास कौन-कौन से क्वेश्चंस रहे हैं यहाँ पर? सन 2012 में एक क्वेश्चन जो हमारे पास आया था that was on remand, important topic. दूसरा क्वेश्चन समरी ट्रायल पे था, तीसरा क्वेश्चन बेल के ऊपर था, और जो चौथा सब क्वेश्चन का जो पार्ट था that was in relation to compensation, and lastly was in relation to petty offences. अगर हम देखते हैं, आगे देखते हैं कि और कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे, तो आप देखेंगे एक क्वेश्चन अगेन नॉन अपीयरेंस पे था, बेल पे था, सेक्शन 204 के ऊपर था, and then one question was on section 245 and one question was on order of discharge. तो अगर हम सन 2012 में देख रहे हैं तो सीआरपीसी की वेटेज 70 मार्क्स की रही थी, थोड़ी सी बढ़ गई थी, but 90% questions were theory based, only one question was there which was problematic, बाकी सब थ्योरी बेस्ड थे और क्वेश्चंस डायरेक्ट थे। एंड सिर्फ दो क्वेश्चंस ऐसे थे जो इंपॉर्टेंट एरियाज में से थे, that is remand and bail. बाकी सब सेकेंडरी पोर्शन के ऊपर थे। Even they have asked the question on 245, even they have asked the question on petty offences, and even they have asked the question on the topic जो हम कभी देखते भी नहीं हैं, and that is 204. थोड़ा सा आगे देखते हैं हम। सन 2013 में हमारे पास कौन-कौन से क्वेश्चंस रहे, लेट्स हैव अ लुक। अगर हम ध्यान से देखते हैं, एक क्वेश्चन 162 के ऊपर उन्होंने पूछा है यहां पर, ठीक है जी। अगर हम थोड़ा सा नीचे देखते हैं, एक क्वेश्चन सेक्शन 195 पे पूछा है, कॉग्निजेंस के टॉपिक के ऊपर, सेक्शन 195 रीड विद सेक्शन 340, उसके ऊपर the question is being asked. And अगर हम और देखते हैं तो आप देखेंगे एक हमारे पास क्वेश्चन था कि इसके अंदर बहुत छोटे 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 क्वेश्चंस थे, और ये कितने भी क्वेश्चंस हैं ये जनरल प्रिंसिपल्स ऑफ सीआरपीसी के ऊपर बेस्ड हैं। Separation of judiciary from executive के बारे में आप लिखें, सीआरपीसी में कौन-कौन से प्रोविजंस हैं यहाँ पर। पब्लिक एंड ओपन हियरिंग के ऊपर एक शॉर्ट नोट लिखें। Nemo debet esse judex in propria causa के बारे में आप लिखें, that is nobody can hear the case in which he or she is interested, personally interested. Right of a victim to seek legal assistance, section 304 के ऊपर क्वेश्चन था। Right of the accused to have the evidence to be taken in his presence, section 273 के ऊपर question. It was a 20 marker question और इसमें से एक भी टॉपिक असेंशियल नहीं था।
तो मैं आपको दिखाना क्यों चाहता हूँ, अभी तक आप गौर से देखें एक भी क्वेश्चन एफआईआर पे नहीं आया है, राइट? सिर्फ एक क्वेश्चन 162 पे आया है, एक क्वेश्चन रिमांड पे आया है, दो क्वेश्चन बेल पे आए हैं। मेजॉरिटी ऑफ द टॉपिक्स जो मेंस के अंदर पूछे गए हैं वो सेकेंडरी पोर्शंस को उन्होंने फोकस किया है। सेकेंडरी पोर्शंस के अंदर भी इन्होंने 273, 311 जो कभी हम देखते नहीं हैं उनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे हैं। अब हम थोड़ा सा आगे देखते हैं। 2015 में सीआरपीसी के ऊपर सिर्फ दो क्वेश्चन आए थे, बट उन दो क्वेश्चंस की वेटेज ही 50 मार्क्स की थी। एक क्वेश्चन 40 मार्कर क्वेश्चन आया 2015 में। एक क्वेश्चन जो हमारे पास आया, if we talk about, sorry, हमारा 2013 का रहता क्या है, यस, हम 2015 को देखते हैं। एक क्वेश्चन वाज ऑन कंपाउंडिंग और बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था कि कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस के रिलेशन में जो सेक्शन 320 में ऑफेंसेस लिखे गए हैं उसके अलावा कोई और ऑफेंसेस को कंपाउंड किया जा सकता है। तो मतलब कि आपको सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन, सुप्रीम कोर्ट की restrictions in compounding of offences के बारे में आपको डिस्कशन करना था। It was a 10 marker question. एक और क्वेश्चन जो 2015 में आया, सिर्फ दो क्वेश्चन आए थे सीआरपीसी के ऊपर इन द ईयर 2015। तो दूसरा क्वेश्चन जो हमारे पास आया that was a 40 marks, और एक क्वेश्चन था कि investigation is the backbone of criminal trial, इसके बारे में आपको लिखना है। तो मतलब कि आप अब तक देख रहे हो 2010, 2012, 2013 एंड 2015 तक सिर्फ एक प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चन आया है, बाकी सब थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन हैं। और थ्योरी के अंदर भी ये आइदर जनरल एस्पेक्ट्स को डिस्कस कर रहे हैं या मेजॉरिटी नॉन इंपॉर्टेंट सेक्शंस के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, राइट। वैसे हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, हम 2018 के अंदर देखते हैं। तो 2018 के अंदर अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर पहला क्वेश्चन जो था that was again on compounding of offences, कि कंपाउंडिंग कैसे होती है ऑफेंसेस की। दूसरा वाज ऑन ट्रांसफर एप्लीकेशंस, कि केसेस ट्रांसफर हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, राइट। द नेक्स्ट क्वेश्चन जो 2018 में पूछा गया दैट वाज डायरेक्ट क्वेश्चन कि वारंट ट्रायल कैसे चलता है।
और उन दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं। मतलब कि डायरेक्ट ट्रायल के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है कि वारंट केसेस का ट्रायल कैसे चलता है और जो दो ट्रायल मेंशन किए गए वारंट केसेस का उनका डिफरेंस लिखें आप। There was two more questions. One was a difference between reinvestigation and further investigation, and the other one was in relation to section 161, statement of 161. हाँ, ये दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से क्वेश्चन। थोड़ा सा अगर हम फर्दर देखते हैं, सेक्शन 319 के ऊपर एक क्वेश्चन था हमारे पास जिसके अंदर लिखा गया था, और 164 के ऊपर क्वेश्चन। तो मतलब कि 164 के अंदर अगर हम गौर से देखते हैं, अभी तक सिर्फ एक बार क्वेश्चन आया है 164 के टॉपिक पे। बट 2018 का जो पेपर था ये बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल था, क्योंकि पहली दफा ऐसा हुआ था कि इन्होंने क्वेश्चन ट्रायल के ऊपर पूछा और डायरेक्टली ट्रायल पूछ लिया कि आप बताएँ कि इस कोर्ट का ट्रायल कैसे चलता है, वारंट केसेस का ट्रायल कैसे होता है, एंड दो वारंट केसेस का ट्रायल है upon complaint and upon police report, उनका डिफरेंस भी लिखें आप। And the question was of 10 marks. इसके साथ साथ इन्होंने कॉम्प्रोमाइज के साथ साथ ट्रांसफर एप्लीकेशंस के ऊपर भी 10 मार्कर क्वेश्चन पूछा। देन जो लास्ट एग्जामिनेशन हमारे पास हुआ इन द ईयर 2019, ये भी थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल था। क्यों? पहली दफा चार्ज फ्रेमिंग पे क्वेश्चन पूछा गया and this question was of 15 marks. Punjab में कभी भी ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग के ऊपर क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ये पहली दफा था कि पंजाब के अंदर चार्ज फ्रेमिंग के ऊपर क्वेश्चन आया। It was a 15 marker question and believe me it was a deciding factor in that examination कि आपका पेपर क्लियर होगा कि नहीं, राइट। इसके अलावा जो बाकी क्वेश्चंस आए, बाकी किन टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चन आए, आप उसको देख सकते हैं। One question was there on the charge framing, और बड़ा सिंपल क्वेश्चन था। चार्ज क्या है, चार्ज के पर्टिकुलर्स क्या होंगे, चार्ज ऑल्टर हो सकता है, डिफेक्टिव चार्ज का इंपैक्ट क्या होगा। A simple question. उसके बाद शॉर्ट नोट्स पूछे गए। ये फाइव फाइव मार्कर ईच था शॉर्ट नोट, और इसके अंदर रिपोर्ट्स के बारे में पूछा गया। इंक्वेस्ट रिपोर्ट के ऊपर क्वेश्चन था, केस डायरी के ऊपर क्वेश्चन था, एंड पुलिस रिपोर्ट के ऊपर क्वेश्चन था कि आप शॉर्ट नोट लिखें। उसके बाद इन्होंने 464 की प्रोविजंस को डिस्कस किया एंड डिस्चार्ज और एक्विटल के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा। There was one more question that was on default bail and the difference of police custody and judicial custody.
तो अगर हम गौर से अब हम एनालाइज करते हैं, क्योंकि एनालाइज करना बहुत जरूरी है, वैसे ही हम अपनी स्ट्रैटेजी बनाएँगे to prepare for the examination. तो अगर आप सीआरपीसी में देखते हैं तो सीआरपीसी के अंदर आप स्ट्रैटेजी के अंदर ये नहीं कह सकते कि हमें प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चंस के ऊपर फोकस करना है। प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चंस बेसिकली सिर्फ चार्ज के ऊपर ही आए हैं और वो भी सिंपल क्वेश्चंस हैं। क्या इन केसेस में जॉइंडर हो सकता है कि नहीं हो सकता, चार्ज इस ऑफेंस का बना था, क्या इसके लिए कन्विक्शन हो सकती है कि नहीं हो सकती। तो सिर्फ इस प्रकार का ही क्वेश्चन यहां पर पूछा गया है। Majority of the CrPC theoretical based रही है। तो इसलिए आपके लिए एक पहली चीज तो यहां पर क्लियर हो गई कि जब आपको सीआरपीसी पढ़नी है तो आपको उसकी थ्योरी को ढंग से पढ़ना है और क्वेश्चन थ्योरी के ऊपर आएंगे। दूसरा, कब आप इन सब पेपर्स को एनालाइज करवाते हो तो आपको यह पता चलता है कि पेपर सेकेंडरी पोर्शन के ऊपर ज्यादा पूछा गया है। वो टॉपिक्स जो हम सिर्फ प्री के लिए रखते हैं साइड पे, उनको मेंस में भी पूछा गया है, राइट। जैसे कि हम ट्रांसफर एप्लीकेशंस कभी मेंस के लिए नहीं पढ़ते हैं, क्वेश्चन आया है। तो इसलिए आपको थोड़ी सी असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए हमने सब क्वेश्चंस का एनालिसिस कर कर लिखा कि कौन-कौन से टॉपिक्स में से कितनी बार क्वेश्चन आए हैं, कि सो that आप उसको ध्यान से देख सकें और समझ सकें। बट एक चीज आपको मैं क्लियर करना चाहूंगा, सीआरपीसी 70% सीआरपीसी हमेशा थ्योरी बेस्ड रही है। एंड अगर आप consistently in the last 5 examinations को देखते हैं, पंजाब में 60% वेटेज, 60 मार्क्स की वेटेज सॉरी सीआरपीसी को दी गई है। तो मतलब आप इतना मानकर चलें, इस बार भी पंजाब के अंदर जो सीआरपीसी है वो लगभग 60 नंबर की आएगी एंड 70% थ्योरी बेस्ड होगी एंड 30% चांसेस हैं कि दैट वो प्रॉब्लमैटिक क्वेश्चन के अंदर आएगी। तो अगर हम टॉपिक को एनालाइज करते हैं कि हम कितने टॉपिक्स में से कितनी कितनी बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो हमने आपके लिए एक बार लिस्ट बनाई है, आप उस लिस्ट को चेक कर सकते हैं। सबसे ज्यादा क्वेश्चन चार्ज और डिस्चार्ज पे पूछे गए हैं। सबसे ज्यादा question, 6 questions were there on the topic of charge and discharge. तो मतलब कि उनका बड़ा एक अच्छा इनका टॉपिक रहा है, उसका एक कारण भी है, मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर आप देखते हो, अरेस्ट के टॉपिक के ऊपर 3 बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, बेल के टॉपिक पे 3 बार पूछे गए हैं, जनरल कॉन्सेप्ट्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन के ऊपर 3 बार क्वेश्चन।
जनरल कॉन्सेप्ट्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन। उसके बाद बाकी सब केसेस के अंदर आप एक एक या दो दो बार क्वेश्चन आए हैं। एब्सेंस ऑफ कंप्लेनेंट के ऊपर क्वेश्चन आया है, डबल जेपर्डी के ऊपर क्वेश्चन आया है, 311 पे आया है, 311 ए पे आया है, लिमिटेशन पीरियड पे आया है, एक बार रिमांड पे आया है, एक बार कस्टडी पे आया है, 319 पे एक बार आया है, 164 पे आया है, 161, 162 पे दो बार आए हैं, एक बार ट्रायल पे आया है, दो बार कंपाउंडिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक बार एफआईआर के ऊपर क्वेश्चन है एंड एक बार मिसलेनियस टॉपिक्स के ऊपर है और एक बार सेक्शन 195 के ऊपर। तो this is for the purpose of showing you the path how we should proceed with it. समझ गए जी आप? तो कितने भी हम सब्जेक्ट्स को स्टार्ट करेंगे, कभी भी हम स्टार्ट करेंगे, कैसे फॉर एग्जांपल कल हम सेल ऑफ गुड्स एक्ट को स्टार्ट करेंगे मॉर्निंग में 8:30 टू 10, तो उसकी भी शुरुआत हम इसी तरीके से करेंगे। पहले हम एक बार देख तो लें, पहचान तो लें कि पेपर कैसा आना है, उसी के बाद हम उसकी प्रिपरेशन को स्टार्ट करेंगे। तो आज आपके मेंस बैच का पहला लेक्चर है ये, तो इसलिए फ्यू डाउट्स रहते हैं बच्चों के दिमाग में, तो पहले हम उन डाउट्स को क्लियर करेंगे, उसके बाद फिर हम अपने टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, तो चलें हम पहले कुछ डाउट्स को देखते हैं जो जनरली बच्चों के दिमाग में रहते हैं इन रिलेशन टू प्रिपरेशन, कि हमने मेंस की प्रिपरेशन करते समय हमें क्या-क्या चीज़ों को देखना है या नहीं देखना। तो पहला जो बच्चों का सबसे बड़ा डाउट ये रहता है how to prepare, कि सर हम बुक्स को पढ़ें, हम नोट्स को पढ़ें, क्या करें। देखें तो मैं आपको सबसे बड़ी समस्या बता दूं मेंस एग्जामिनेशन में होती क्या है। एक, बच्चों का एग्जाम कंप्लीट नहीं हो पाता। दूसरा, हमारे को तीन-तीन घंटे बैठकर पेपर लिखने की आदत नहीं रही है, because आपने लास्ट ईयर ही अपना लॉ कंप्लीट किया होगा, उसके बाद आप प्री की तैयारी में लग गए होंगे और आपने तीन घंटे एक साथ बैठकर एट अ स्ट्रेच कभी लिखने की कोशिश नहीं की। पंजाब जुडिशियल एग्जामिनेशन में second and third, fourth and fifth जो पेपर आता है वो आपको एक दिन में करना होता है। सैटरडे को civil law two and English का पेपर होता है, संडे को मॉर्निंग में nine to twelve criminal law and two to five Punjabi का पेपर होता है। तो मतलब कि आपको एक दिन में छह घंटे लिखना है और आदत हमें दो घंटे लिखने की भी नहीं है, तो वहाँ पर आपकी बॉडी एग्जॉस्ट कर जाती है। तीसरी जो प्रॉब्लम ये आती है कि हम आजकल एक वर्ड यूज होता है कि we are not early birds, हमसे सुबह नहीं उठा जाता।
वहाँ पर पेपर आपका नौ बजे शुरू होता है। एग्जामिनेशन हॉल में आपको साढ़े आठ बजे पहुँचना होता है। घर से आपको साढ़े सात बजे निकलना होता है। तो मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली सुबह साढ़े छह बजे आपको उठना पड़ेगा। और जो बच्चे किनको आदत सुबह दस दस बजे उठने की है, क्योंकि वो लेट नाइट पढ़ते हैं, और लगातार तीन दिन कब आपको सुबह साढ़े सात बजे, साढ़े छह बजे उठना पड़ेगा, वो नहीं उठा जाता। ये हम अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहे हैं और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है, जिन बच्चों की प्रिपरेशन हंड्रेड परसेंट भी होती है, वो वहाँ पर परफॉर्म नहीं कर पाते। क्यों? दस बजे उठने की आदत है, तीन बजे से पहले रात को नींद नहीं आती, एग्जामिनेशन है अगले दिन, तीन बजे तक तो वैसी नींद नहीं आनी, ऊपर से आपको एंजाइटी हो रखी है, तो वो तीन के चार बज जाएँगे, चार बजे सो गए, सुबह साढ़े छह बजे अलार्म बोल पड़ेगा, you will not be fresh. एक दिन तो आप औखा सौखा निकाल लेंगे, अगले दिन भी यही काम है, उससे अगले दिन भी यही काम है। तो इन तीन चीजों का तो सबसे पहला हल यह है कि आप आज से ही अपनी रूटीन को चेंज कर लें। आपको पता ही है एग्जामिनेशन सुबह नौ बजे स्टार्ट होना है, रिपोर्टिंग टाइम साढ़े आठ बजे है, घर से आपको साढ़े सात बजे निकलना पड़ेगा, उठना साढ़े छह बजे पड़ेगा। तो आप अपनी हैबिट इस तरीके से बना लें दो महीनों के अंदर कि कब आप सुबह साढ़े छह बजे उठें तो आप फ्रेश रहें पेपर के लिए। पहली चीज, इसमें अकेडमी कुछ नहीं कर सकती, ये आपको खुद करना है। दूसरा, आपको लिखने की आदत नहीं, तो आपको लिखना है। टेस्ट देने से काम नहीं चलेगा। सिर्फ हमारे पास बच्चे आते हैं, वो कहते हैं कि सिर्फ टेस्ट दे दें। आप टेस्ट कितना देंगे? आप आप जरा सोचने की कोशिश करें। दो महीने के बाद पेपर है, आठ हफ्ते हैं आपके पास। आठ हफ्तों में अगर हम दो टेस्ट भी आपके लेंगे तो आपने सिर्फ सिक्सटीन टेस्ट दिए। मीन्स हर हफ्ते में एक टेस्ट, दो टेस्ट दिए हमने, सिक्सटीन टेस्ट। अगर हमने एक टेस्ट के अंदर अगर हमने टेन क्वेश्चंस भी डाले तो you will be giving just 160 questions, you will be just writing 160 questions. अगर आप अकेली सीआरपीसी को पढ़ते हैं तो सीआरपीसी में ही 160 क्वेश्चन बन जाते हैं। तो टेस्ट एक झलावा है, वो सिर्फ एंड में काम करता है। आपको डेली के बेसिस पे टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चंस के आंसर्स ड्राफ्ट करने हैं और आपको टारगेट बनाना है कि डेली 15 से 20 क्वेश्चंस आपको ड्राफ्ट करने हैं। क्वेश्चंस हम दिया करेंगे आपको सिनॉप्सिस के साथ, क्वेश्चंस देंगे, सिनॉप्सिस देंगे एंड डेली बेसिस के ऊपर आपको उनको ड्राफ्ट करना है। आपको एक हैबिट बनानी है आंसर राइटिंग की।
राइट? टेस्ट से हैबिट नहीं बनती। टेस्ट सिर्फ डिसिप्लिन सिखाता है कि आप एक टाइम पीरियड के अंदर उसको कंप्लीट कर सकते। बट आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपको डेली बेसिस पे आंसर्स लिखकर करनी पड़ेगी। तो हमने आपका मेंस बैच भी इसी तरीके से डिजाइन किया है कि हम आपको टॉपिक्स के क्वेश्चंस दिया करेंगे। कोई भी टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, फॉर एग्जांपल आज हम एफआईआर का टॉपिक स्टार्ट करेंगे, तो मैं आपको एफआईआर के टॉपिक के ऊपर 22 क्वेश्चन दूँगा। उन क्वेश्चंस को हम रीड आउट करेंगे, उनके जो सिनॉप्सिस बनते हैं, जो जजमेंट आपको कोट करनी है, जो INTRODUCTION आपको वहाँ पर लिखनी है, वो हम आपको बताएँगे। आप घर में जाएँगे, उन क्वेश्चंस के आंसर्स को लिखना स्टार्ट करेंगे, राइट? और डेली के बेसिस के ऊपर आप उनको लिखेंगे। ऑब्जेक्टिव ये है कि आप क्वेश्चन आंसर्स को पहले ही लिख लें कि जुडिशियल एग्जामिनेशन के अंदर अगर वही क्वेश्चन आता है तो आपके पास एक बहुत अच्छा आंसर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड था जिसको आप लिख चुके थे और आपको सिर्फ वहाँ पर कॉपी पेस्ट करना है उसको। It is going to save your time, right? छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, आप इसको समझ पाएँगे। क्वेश्चन ये उठा कि इन द ईयर 2013 सीआरपीसी के अंदर क्या-क्या अमेंडमेंट्स हुई हैं। आपको पता है क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2013 ने क्या-क्या अमेंडमेंट्स करी है, आपको सब कुछ याद है, बट कभी आपने उसको as a 10 marker question अपने घर में अरेंज कर कर, कंसाइज कर कर नहीं लिखा। एग्जामिनेशन हॉल में 10 मिनट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको 9 मिनट मिलते हैं। 10 मार्क्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 9 मिनट मिलते हैं आपको। उस 9 मिनट के अंदर आपको क्वेश्चन को पढ़ना भी है, पढ़ के अंदर उसका आंसर अपने दिमाग में फ्रेम भी करना है और उसको लिखना भी है, राइट? 9 मिनट के अंदर आप 30 सेकेंड्स क्वेश्चन को रीड करने में लगाएँगे, लगा लिया। उसके बाद you are going to frame the answer in your mind. और कब आप माइंड में for the first time examination hall में बैठकर फ्रेम करेंगे, एक तो आप प्रेशर में होंगे और आपका माइंड उस तरीके से काम नहीं कर पाएगा जो एक फ्री पर्सन का माइंड काम करता है, और वहाँ पर आप अपना 100% आंसर नहीं लिख पाएँगे। तो that is the reason कि आपको पहले ही क्वेश्चंस के आंसर्स फ्रेम कर कर लिखने हैं कि अगर वो क्वेश्चन आए तो आप उसको एज इट इज जो आपने फ्रेम किया हुआ था आप उसको वहाँ पर लिखें, and that will be your 100%। Last batch के अंदर मैंने आप लोगों से इंटरेक्शन भी कराई थी। हमारे 5 बच्चे टॉप 15 में आए थे एंड 4 बच्चे टॉप 10 में आए थे, और हमारे एक student Deepali, she topped in all the, uh, mains exam subjects, all. She was a topper, she scored first rank in it. I think आप सब लोग वहीं पे बैठे थे कि वो आए थे क्लास।
She studied from me from 2018 till 2022. चार साल हमसे पढ़े हैं, उन्होंने हर बैच हमारा अटेंड किया है। जब वो क्लास में आए थे तो हमने जानबूझकर उनसे पूछवाया कि जो हम क्वेश्चंस देते हैं कि आपने सब बनाए थे? The answer was yes. हमारे जो टॉप फाइव जो स्टूडेंट्स हमने जिनको कॉल किया था, हमने क्लास के अंदर सिर्फ बच्चों को एहसास दिलवाने के लिए कि आंसर राइटिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, we asked the question from each of them and according to them they have written each and every question which we have given them the class. हम सीआरपीसी, सीपीसी के 150 150 क्वेश्चंस ईच आपको देंगे। वो आपका काम है, आपको लिखना है। अब दूसरा क्वेश्चन आता है how to prepare के अंदर। हमने एक, एक आपको तीन समस्याएँ बता दी और how to prepare के अंदर इसकी अगली प्रॉब्लम क्या आती है, what to read. देखें, अभी आपके पास समय नहीं है कि आप पूरी की पूरी टेक्स्ट बुक पढ़ें। तो what you have to do is आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की टेक्स्ट बुक्स को रिवाइज करना है। जो टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है आप उनको छोड़ सकते हैं। कैसे आपने एग्जाम, फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पर देखा, आपको मैंने सीआरपीसी पढ़ाया तो आपको एक इतना अंदाजा हो गया कि सेक्शन थ्री से लेकर सेक्शन 27 तक कोई मेंस में क्वेश्चन नहीं आता। Summon, warrants, proclamation, proclaimed offender के ऊपर कोई मेंस के ऊपर एज सच क्वेश्चन नहीं आता है। बॉन्ड्स के ऊपर एज सच क्वेश्चन नहीं आता है। जुरिस्डिक्शन के ऊपर एज सच क्वेश्चन नहीं आता, राइट। रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंसेस के ऊपर मेंस के ऊपर एज सच क्वेश्चन नहीं आता है। जजमेंट राइटिंग के ऊपर एज सच क्वेश्चन नहीं आता है। तो इन टॉपिक्स को आप बुक रीडिंग को छोड़ सकते हैं। इन टॉपिक के ऊपर आप अपनी अकेडमी के नोट्स के ऊपर या फिर बेयर एक्ट की प्रोविजंस के ऊपर आप रिलाई कर सकते हैं। अब आपको पता है कि इन्वेस्टिगेशन के ऊपर तीन बार क्वेश्चन आ चुका है और जो क्वेश्चन आया है वो जनरल क्वेश्चंस आए हैं, तो यहाँ पर you have to read the book, right. छोटा सा मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। 2015 में there was a question that investigation is the backbone of criminal trial. कोई भी अकेडमी, कोई भी टीचर ये क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख तो if you are relying on the notes of the academies, आप कभी इस क्वेश्चन का 40 मार्कर आंसर नहीं लिख पाएँगे। आप 10 मार्कर लिख लेंगे, 40 marker, you can not write 8 pages on this point. But अगर आपने केलकर पढ़ी होती तो यस, आप 40 मार्कर क्वेश्चन इसके ऊपर लिख देते। तो what you have to do is divide the subject into three parts. The most important part जो बनता है आपका, read it from the book. Number 2, उस पार्ट के क्वेश्चंस के आंसर्स को ड्राफ्ट करें। बाकी जो टॉपिक्स रह गए हैं उनको अपने नोट्स या बेयर एक्ट से रिवाइज करें। प्लस उनके क्वेश्चंस को राइट डाउन मत करें, बस उसके सिनॉप्सिस बनाकर रख लें अपने पास।
उसके ऊपर आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। This is how you should prepare for it. Languages आप जानते ही हैं, they are very important, तो उसको साथ साथ में आप जरूर चलाएँ। अब आगे देखते हैं, जो अगला प्रॉब्लम बच्चों को आती है वो पूछते हैं कि सर लेंथ कितनी होनी चाहिए। अगर एक 10 मार्कर क्वेश्चन आता है, टेन ट्वेंटी मार्कर क्वेश्चन आता है, तो हम लेंथ कितनी दें उसको। ये बड़ा ही कॉमन सा क्वेश्चन है, इसका फटाफट मैं आपको आंसर देता हूँ। 10 मार्कर क्वेश्चन के लिए आपको बेसिकली 9 मिनट्स मिलते हैं। 20 मार्कर क्वेश्चन के लिए आपके पास अप्रॉक्सीमेटली 18 मिनट्स होते हैं। 30 मार्कर क्वेश्चन के लिए 27 मिनट्स होते हैं आपके पास, एंड 40 मार्कर क्वेश्चन के लिए आपके पास 36 मिनट्स होते हैं। अगर हम शीट्स की लेंथ देखते हैं तो let me show you, तो this is the length of the sheet जो जुडिशियल एग्जामिनेशन में दी जाती है। आपकी नॉर्मल शीट से इसकी ज्यादा बड़ी लेंथ है। आपका नॉर्मल जो शीट्स आती हैं ना, ये उससे बड़ा है। तो बेसिकली हम ये कहते हैं कि 10 मार्कर के लिए आप वन एंड हाफ पेज लिखें प्रॉपरली। अगर आपकी हैंडराइटिंग बहुत बड़ी-बड़ी है तो आप 2 पेजेस तक भी लिख सकते हैं, but minimum 1.5 pages are required for 10 marker question. मैं आपके लिए एक इंटरव्यू अपलोड करूँगा हमारे एक स्टूडेंट की कि उन्होंने टॉप किया था लास्ट हरियाणा एग्जामिनेशन के अंदर। According to her for a 10 marker question she has written 2 pages. तो लेंथ मैटर करती है। तो लेंथ के लिए आपको अपनी स्पीड बना, बनानी है और स्पीड बढ़ेगी कब आप उसको लिखेंगे। तो according to us for a 10 marker question आपकी approximately length one and half page तक तो मिनिमम चाहिए। अगर 2 पेज तक जा सकती है it's very good. छोटी कॉपीज नहीं, बड़ी कॉपीज की बात कर। 20 मार्कर क्वेश्चंस के लिए you should try to cover 3 to 4 pages. 30 marker के लिए you should try to cover 5 to 6 pages. 40 marker question paper सिर्फ एक बार आया है, that to इन 2015। एक सीपीसी का क्वेश्चन था 40 मार्कर, एक सीआरपीसी का क्वेश्चन था 40 मार्कर। उसके बाद आज तक अभी 40 मार्कर क्वेश्चन पंजाब हरियाणा में नहीं आया है, तो वहाँ पर it should be 7 to 8 pages. Length matters, right. अब अगला क्वेश्चन जो बच्चे पूछते हैं वो ये आता है कि सर जजमेंट्स का क्या करना है, है ना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है, जजमेंट्स तो हमें याद नहीं होती हैं।
अब जजमेंट्स का क्या करेंगे? जजमेंट्स को याद करना जरूरी है, और करें भी तो कितनी करें। देखिए वो प्रॉब्लम आपकी नहीं है, वो प्रॉब्लम एजुकेशन पैटर्न की है कि हम सिर्फ अपनी एकेडमी को ऊँचा दिखाने के लिए एक पॉइंट पे सौ सौ जजमेंट्स लिखवा देते हैं और आपको लगता है वो सब जजमेंट्स आपको याद करनी है। The answer is not like this. आपको लैंडमार्क जजमेंट याद करनी है, आपको रीसेंट जजमेंट भी याद करने की जरूरत नहीं है। अगर कोई रीसेंट लैंडमार्क है तो आपको याद रखनी है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर लैंडमार्क को हम फिगर आउट कैसे करें? अगर कोई जजमेंट सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की है, वो इप्सो फैक्टो लैंडमार्क है, ठीक है जी। अगर कोई judgment of Supreme Court constitutional validity को डिसाइड कर रही है, वो भी इप्सो फैक्टो लैंडमार्क है। अगर कोई जजमेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट किसी कंट्रोवर्सी को सेटल कर रही है जो डिफरेंट हाई कोर्ट्स के बीच में थी, या फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही थी बट उसको सेटल डाउन किया जाता है सब्सिक्वेंटली, तब वो जजमेंट लैंडमार्क है। अगर कोई जजमेंट पहली बार किसी इंटरप्रिटेशन को ले डाउन कर रही है, वो लैंडमार्क है। अगर कोई जजमेंट किसी लॉ को मियरली रीइंस्टेट कर रही है, ऑलरेडी जो प्रिंसिपल सेटल था उसको वापस से लिख रही है, वो लैंडमार्क नहीं है, आपको याद करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल बच्चे, मैं क-, कब हम टेस्ट चेक करते हैं, हम देखते हैं क्वेश्चन आता है what are the essentials of theft. Essentials of theft के ऊपर भी जजमेंट याद करी बैठे हैं। क्यों? जजमेंट ने सिर्फ असेंशियल्स ऑफ थेफ्ट जो लिखे हैं वो बेयर एक्ट की लैंग्वेज को ही उठाकर लिखे हैं। 378 ऑफ आईपीसी के अंदर जो असेंशियल्स लिखे गए हैं बस उनको पॉइंटर्स में लिख दिया वहाँ पर। They have not laid down something new, they have not given any new interpretation, they have not settled any controversy. That judgment is not a landmark judgment. तो पहले तो आप फिगर आउट करें लैंडमार्क जजमेंट्स कौन सी होंगी। मेंस बैच में हम आपको प्रोवाइड करेंगे सब्जेक्ट वाइज कि ये लैंडमार्क जजमेंट है, एटलीस्ट हमारे मुताबिक ये आपको याद होनी चाहिए। लैंडमार्क जजमेंट्स को लिखना बहुत जरूरी है because that is the source of your knowledge, source of law. 2015 से पहले जजमेंट्स मैटर नहीं करती थी, 2015 के बाद जजमेंट मैटर करती हैं because level of competition shoot up हो चुका है। अब मैं छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूं, आप मुझे बताएँ। मैंने क्वेश्चन पूछा रिमांड के ऊपर, दो लोग हैं, दोनों ने आंसर सेम लिखा, कोई फर्क नहीं है आंसर में, दोनों का आंसर सेम है, तो आप उनको इक्वल मार्क्स देंगे। एक ने अपने उसी आंसर को जस्टिफाई करने के लिए जजमेंट भी कोट करी जो कि लैंडमार्क थी। इप्सो फैक्टो है कि आप उस पर्सन को मार्क्स ज्यादा देंगे as compare to the other.
You know this thing, but आपको केस डायरिया नहीं करना, मतलब कि वैसे ही आप जजमेंट लिखी जा रहे हो। You just have to quote a relevant judgment which is the landmark. बहुत से बच्चे पूछते हैं कि सर क्या साइटेशन को याद करना है? The answer is no, you don't have to remember the citation. अगर आपको ईयर याद है सफिशिएंट है, नहीं याद है तब भी चल जाएगा, बट आपको इतना याद होना चाहिए कि वो हाई कोर्ट की है या सुप्रीम कोर्ट की है। Because बच्चे आंसर राइटिंग में क्या करते हैं, the honourable Supreme Court held that judgment high court की होती है, राइट। तो इतना प्लीज आप ध्यान रख लें कि जो जजमेंट लैंडमार्क आप कोट कर रहे हैं वो किस ट्रिब्यूनल की है, किस कोर्ट की है, ये आपको याद होना चाहिए। ईयर याद है इट्स वेल एंड गुड, नहीं याद है छोड़ दें, बट कई जजमेंट्स में ईयर मैटर करते हैं जहां पर आपको लीगल डेवलपमेंट ऑफ लॉ दिखाना होता है। छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, 2013 पंजाब के अंदर एक क्वेश्चन आया था मुस्लिम लॉ के ऊपर कि आप लेजिस्लेटिव हिस्ट्री लिखें, क्या मुस्लिम विमेन मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। तो यहां पर आपको ईयर कोट करना बहुत जरूरी हो जाता है because legislative history पूछी गई है। तो ऐसे केसेस के अंदर you should remember the date of the judgment but not the citation. Citation is not required. Clear है जी? तो इसलिए जजमेंट्स को आप इंक्लूड करें। तो याद करने के दो तरीके हैं, कब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो वहां पर आप जजमेंट को जरूर लिखें, राइट, क्योंकि कब आप अपने आंसर्स को रिवाइज करेंगे वो जजमेंट ऑटोमेटिकली रिवाइज होती रहेगी। नंबर टू, एक छोटी सी कॉपी लगा लें, उस टॉपिक के ऊपर कितनी भी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं उनको आप नोट डाउन कर लें और अपने घर में जाएं, अपनी मम्मा पापा को पकड़ा दें, उनको बोलें मुझसे क्वेश्चन पूछें, क्योंकि only they are the one who are going to slap you if you are not going to give the answer. दोस्तों के साथ तो आप कह सकते हैं कि चलो बाद में कर लूंगा, बट मम्मी को बोलना ये पकड़े, नहीं पूछा जाता तो आप मुझे चांटा लगा दें। मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जाम्पल इस ना बड़ा एक चीज़ बताता हूँ। हमारे एक स्टूडेंट थे करण, तो उनका मध्य प्रदेश भी क्लियर था, उनका हरियाणा भी क्लियर था। हरियाणा के अंदर I think he got sixth और सेवन्थ रैंक। तो वो हमारे पास उनकी 2019 में लॉ हुई थी, 19 में आए, 20 में आए, 20 में कोविड हो गया, तो जो भी हम उनको काम देते थे वो कंप्लीट कर लेते थे। तो एक टाइम ऐसा आ गया था कोविड के अंदर, he was waiting for the paper, paper कोई आ नहीं रहा था because of Covid, and he said कि सर मेरा तो सब कुछ हो चुका है। उनको प्रॉब्लम थी कि जजमेंट याद नहीं होती, हमने कहा जी आप एक लिस्ट बनाकर लेकर आए और आप भरत सर को आकर पकड़ा दिया करें, भरत सर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया करेंगे। ठीक है sir. And he came for around two और three months for this purpose only. उन्हें लिस्ट बनाई, हर ऑल्टरनेटिव डे आते, भरत को पकड़ा देते, भरत उनसे क्वेश्चन पूछता और वो अपने जजमेंट्स को सुनाकर चले जाते। When he appeared for Haryana, he was remembering 3000 judgments. First attempt, Haryana, he got 7th rank. लिखी पांच छह ही जाएंगी। आप बोलेंगे कि सर 3000 याद करी थी, लिखी तो पांच ही गई हैं। दैट पांच छह जजमेंट्स ही आपका रैंक चेंज कर। तो remember the landmark judgments and write them, right. अब आगे जो क्वेश्चन हमारे पास दूसरा उठता है वो ये उठता है कि how to go for the time management. Time management के लिए कैसे जाएं, उसका मैं आपको एक छोटा सा तरीका समझाता हूं, आप इसको समझें। एक टाइम मैनेजमेंट क्यों नहीं होती कि हम एक थक जाते हैं, पहला पॉइंट। थके क्यों होते हैं? क्योंकि लिखने की प्रैक्टिस नहीं होती है, तो मैं इसके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, तो आप डेली इसको लिखना स्टार्ट करें। दूसरा, हम कंटेंट को अरेंज नहीं कर पाते कम से कम जगह में, कम से कम समय के अंदर। इसलिए आप क्वेश्चंस की राइटिंग करें और ट्राई करें एक 10 मार्कर क्वेश्चन की तरह उसको 1.5 पेज के अंदर फ्रेम करने की। तीसरा, जब आप टेस्ट देते हैं, बी डिसिप्लिन्ड। कितना आप टेस्ट देंगे उतनी आप time management. Instead of completing the 10 marker question in 9 minutes, try to complete the 10 marker question in 8.5 minutes. एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, आप टॉपर्स में आएंगे कि नहीं आएंगे, ये आपके जुडिशियल एग्जामिनेशन का पहला क्वेश्चन नहीं, आखिरी क्वेश्चन डिसाइड करता है। पहले क्वेश्चन के अंदर सब अपना दमखम लगाते हैं, पहले क्वेश्चन के अंदर सबको इक्वल मार्क्स मिलते हैं, लास्ट क्वेश्चन के अंदर ही डिफरेंस क्रिएट होता है। आधे लास्ट क्वेश्चन को कंप्लीट नहीं कर पाते, कुछ लास्ट क्वेश्चन के अंदर अपनी हैंडराइटिंग को मेंटेन नहीं कर पाते, कुछ लास्ट क्वेश्चन के अंदर अपनी वो प्रोडक्टिविटी नहीं दे पाते। अगर आप वो लास्ट क्वेश्चन समय के अंदर अच्छी हैंडराइटिंग से एंड प्रॉपरली अटेम्प्ट करके कंप्लीट कर देंगे तो आप इतना गैप बना लेंगे कि you will be in the toppers. So that is the reason it is going to play a very important role. Next, तो अगला क्वेश्चन बच्चों से पूछा जाता है कि हम नोट्स को रेफर करें या बुक्स को रेफर करें। अगर कोई एकेडमी आपको ये कहती है या कोई टीचर आपको कहता है कि हमारे नोट संपूर्ण हैं, वो आपसे झूठ बोल रहा है।
कई छोटे सब्जेक्ट्स के लिए हम भी बच्चों को कह देते हैं कि हमारे नोट्स सफिशिएंट हैं, वो कोरा झूठ है। सिंपल सी बात है, नोट्स एक सरल भाषा में लिखाए जाते हैं। उनको लिखवाने का पर्पस ये होता है कि आपको समझ आए। नोट्स इफेक्टिव हैं कि आपको नोट्स के अंदर एक लीगल एस्पेक्ट से कलेक्टेड डाटा मिल जाता है, बट नोट्स में एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि नोट्स के अंदर लीगल लैंग्वेज नहीं लिखी होती, और एग्जामिनेशन में अगर आपको मार्क्स चाहिए तो आपको लीगल लैंग्वेज को कोट करना है। तो that is the reason it is advisable अगर आप बुक को रीड कर सकते हैं आप बुक को रीड करें, अगर आप जजमेंट के किसी इंपॉर्टेंट पैसेजेस को रीड कर सकते हैं आप इंपॉर्टेंट पैसेजेस को रीड करें और लीगल लैंग्वेज को इंप्रूव। ये नहीं है कि पूरी की पूरी किताब पढ़ दें आप, टॉपिक्स को शॉर्टलिस्ट करें as we have already discussed और उसके बाद इसको आप आगे देखना स्टार्ट करें। Let's come to the last point, जो बच्चों को आखिरी जो समस्या आती है वो है आंसर राइटिंग की। इसके रिलेशन में मैं आपके साथ ज़्यादा कोई अभी डिस्कशन नहीं करूंगा because इसकी क्लास हम संडे को रखेंगे। इसके अंदर हम आपको आंसर राइटिंग पैटर्न सिखाएंगे, सैटरडे को सॉरी, कि किस तरह से आपको डिफरेंट टाइप ऑफ आंसर्स को अटेम्प्ट करना है, कि आप टाइम मैनेजमेंट भी प्रॉपरली कर पाएँ एंड आपका आंसर कंप्लीट भी हो पाए। Because इसमें बहुत से बच्चों के डाउट्स रहते हैं, सर डायग्राम्स को लिखें कि ना लिखें, INTRODUCTION लिखें कि ना लिखें, कंक्लूजन लिखें कि ना लिखें, जजमेंट को कोट करना है तो कहाँ करना है, क्या जजमेंट को कोट करते समय हमें फैक्ट्स को लिखना है कि नहीं लिखना है। तो all these things will be discussing in the answer writing class about the answer writing, right? Because it is going to take 3 to 4 hours. इसी के बेसिस के ऊपर हम आपके कितने भी टेस्ट हैं वो लेंगे और इसी के बेसिस के ऊपर कितना भी आपका होमवर्क चलेगा हम वो करेंगे। क्लियर है जी? तो किसी को डाउट हो यहाँ तक तो आप पूछें, एंड अदरवाइज हम अपने आज के टॉपिक के साथ स्टार्ट करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को देख कर जाते हैं। Yes, anyone having any sort of doubt? चलें, let's start with it. हम जो शुरुआत करेंगे आपके साथ आज, that will be the questions on FIR. सिर्फ एफआईआर के टॉपिक के ऊपर डिफरेंट स्टेट्स के अंदर क्या-क्या क्वेश्चन बने पूछे गए हैं as a 10 marker questions, and हमारे मुताबिक कौन-कौन से थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बनते हैं। हम पहले आपको वो लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस देंगे, उसके बाद हम इनको one by one by one discuss करना स्टार्ट करेंगे। चलें हम इनको देखना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला और बेसिक क्वेश्चन जो हमारे पास यहाँ पर पूछा जाता है एफआईआर के ऊपर, that is what is meant by the term FIR and what are the essentials of a valid FIR. ये क्वेश्चन आपका हरियाणा जुडिशियल सर्विसेज में आ चुका है, जिसके अंदर उन्हें सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है कि एफआईआर का मतलब क्या है और एफआईआर के असेंशियल्स क्या होते हैं, आप उनको लिखें। And this was a 10 marker question. दूसरा क्वेश्चन जो हम यहाँ पर रेफर कर रहे हैं कि whether a police officer is bound to lodge an FIR, define the term zero FIR. Third, if a police officer refuses to lodge an FIR, what all remedies the complainant is having in relation to it. Fourth, if in a if a case is in relation to a cognizable as well as a non-cognizable offense, then whether an FIR in relation to it can be lodged or not. Fifth, discuss the concept of uploading of FIR, at what stage the accused is entitled to receive the copy of FIR. This is based on the judgment of Supreme Court, right? इसी प्रकार हमारे पास हम आपको लेक्चर के एंड तक सिर्फ एफआईआर के टॉपिक के ऊपर we will be giving you approximately 22 questions. आज हम कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स का पैटर्न देकर जा रहे हैं आपको। At least I will be giving you the synopsis of two questions जो इजी हैं कि आप घर में जाकर उनको लिखें एंड कल से हम प्रॉपरली इस टॉपिक को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। And on daily basis I will be giving you 15 to 20 questions per subject. So you will be having approximately 30 questions in a day to write, right? तो चलें हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर थर्ड से स्टार्ट करते हैं कि अगर थर्ड क्वेश्चन जो है हमारे पास दो बार आ चुका है, एक बार बिहार के अंदर और एक बार यूपी के अंदर। क्वेश्चन है कि if a police officer refuses to lodge an FIR, what all remedies the complainant is having in relation to it. अगर पुलिस ऑफिसर एफआईआर को लॉन्च करने से मना कर देता है तो आपके पास क्या-क्या रेमेडीज हैं। अगर ये क्वेश्चन 10 मार्कर आता है तो आपको पता लग जाता है कि आपके पास सफिशिएंट टाइम है इस क्वेश्चन को लिखने का, ठीक है जी। तो आपको ऐसे क्वेश्चंस की शुरुआत इसकी एक INTRODUCTION से लिखनी है। तो जब आप इसकी INTRODUCTION लिखेंगे तो आप INTRODUCTION यहां पर बच्चे दो प्रकार की लिख सकते हैं, एक जनरल INTRODUCTION, एक स्पेसिफिक INTRODUCTION। 90% of the crowd general INTRODUCTION लिखता है कि the term FIR means और the concept of FIR is in this section, या फिर the CrPC talks about the concept of FIR. This is general INTRODUCTION, ये आपको नहीं लिखनी है।
आपने टॉपिक देखना है, टॉपिक किसके साथ है। टॉपिक है रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर के साथ। जब पुलिस ऑफिसर बाउंड, जब रिफ्यूज कर देता है, तो आपकी INTRODUCTION स्पेसिफिक होनी चाहिए जिसके अंदर आप ये मेंशन करेंगे कि अगर ऑफेंस कॉग्निजेबल है तो पुलिस ऑफिसर बाउंड है एफआईआर को लॉन्च करने के लिए, वो मना कर ही नहीं सकता। तो आप INTRODUCTION जो स्टार्ट करेंगे, आप स्टार्ट करेंगे कि under section 154 the police officer is bound to lodge an FIR in relation to a cognizable offence. In the case of Bhajan Lal, State of Haryana versus Bhajan Lal, the Supreme Court, the Honorable Supreme Court held that the police officer cannot lodge, cannot refuse to lodge an FIR if the offense relates to a cognizable nature. INTRODUCTION लिखी, INTRODUCTION specific लिखनी है। It must, it, it should not exceed 2 to 3 lines. ये नहीं हाफ पेज की INTRODUCTION ही लिखनी है, सिर्फ 2 से 3 लाइनें आपको INTRODUCTION की लिखनी है कि आप अपने आंसर को मोशन में लेकर आए। INTRODUCTION लिखने के बाद फिर आप लिखेंगे अपने क्वेश्चन को शुरुआत करने के लिए, if the police officer refuses to lodge the FIR, then in such case the complainant will be having the following remedies or alternatives. ये सब काम आपको 3 टू 4 लाइंस के अंदर कंप्लीट कर देना है। Don't waste your time on writing the INTRODUCTION. अगर क्वेश्चन बहुत लेंदी है, मतलब कि एक क्वेश्चन है कि इसके 3-4 पार्ट्स हैं और क्वेश्चन 10 मार्कर है, don't write the INTRODUCTION, leave it. Question 5 marker है, don't write the INTRODUCTION, leave it. Question 10 marker है, सफिशिएंट टाइम है, only then you have to write the INTRODUCTION. Don't waste your time on writing unnecessary INTRODUCTION, right? तो जहाँ पर आपको लग रहा है कि आप क्वेश्चन को समय के अंदर कंप्लीट नहीं कर पाएँगे, INTRODUCTION को छोड़ दें, राइट? सिंपल सी भाषा में 5 नंबर के क्वेश्चन में INTRODUCTION नहीं लिखनी है। 10 नंबर के क्वेश्चन में जहाँ पर उसके 2 या 3 पार्ट्स हैं वहाँ पर INTRODUCTION नहीं लिखनी है। अगर 10 मार्कर क्वेश्चन है जिसका सिर्फ एक पार्ट है, वहाँ पर आप INTRODUCTION लिखेंगे। एंड INTRODUCTION जनरल नहीं, it must be related to the topic. उसमें रीजन होना चाहिए आप इसको क्यों डिस्कस कर रहे हैं, राइट? बहुत से बच्चों को होता है कि सर क्या हम लेजिस्लेटिव हिस्ट्री लिख सकते हैं किसी टॉपिक की कि ये प्रावधान क्यों आया था। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन किसी प्रोविजन के ऊपर पूछ लिया, और आपको पता है इस प्रोविजन के आने का रीजन या ऑब्जेक्ट क्या था, उस चीज को आप INTRODUCTION में लिख सकते हैं। ठीक है जी। अब यहाँ पर जब क्वेश्चन ये आपके पास आया तो आपके पास देखिए रेमेडीज भी हैं, आपको पता है, आपके पास पनिशमेंट के क्लॉजेस भी हैं, आप पनिशमेंट के बारे में भी लिख सकते हैं। तो आप इस चीज को यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं कि पनिशमेंट को आप कंक्लूजन में लिखें, मैंडेटरी नेचर को INTRODUCTION में लिखें, and 80% of the body should be in relation to the remedies. Options हैं आपके पास, उन सब ऑप्शंस को आप डिफरेंट पॉइंट्स में लिखेंगे और हमारी एडवाइस ये होती है कि आप इसको हेडिंग में दें। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने ऑप्शंस को लिखना है कि what options the person is having if the police officer refuses to lodge the FIR. तो आपने INTRODUCTION लिखी, आप फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे सेक्शन 154 सबसेक्शन 3, हेडिंग दी, अंडरलाइन किया और लिखना स्टार्ट कर दिया। Under section 154 subsection 3 if the police officer refuses to lodge an FIR, तो वहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट को in writing and by post to the superintendent of police भेज सकते हैं। ये पहली रेमेडी है, दैट इज 156, 154 सबसेक्शन 3। दूसरी आपके पास रेमेडी है अंडर सेक्शन 36, आप किसी भी सुपीरियर ऑफिसर को जो superior in rank to the officer in charge of police station है, आप उसको अप्रोच कर सकते हैं। आप वहाँ पर जा सकते हैं अंडर सेक्शन 36। यहाँ पर आप एसपी कपूर की जजमेंट कोट कर सकते हैं versus state of UP. It is judgment of Kapoor versus state of UP, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आपका officer in charge of the police station FIR को लॉन्च करने से मना कर देता है तो कोई भी सुपीरियर ऑफिसर इन रैंक उस टेरिटोरियल लिमिट्स वाला officer in charge of the police station की ड्यूटीज को डिस्चार्ज कर सकता है और ऐसा करते समय वो एफआईआर को लॉन्च भी कर सकता है, बट वो उसकी डिस्क्रिशन है। This is the second remedy which you have. Third remedy है कंप्लेंट। अब ब्रैकेट में लिख सकते हैं सेक्शन 156 सबसेक्शन 3। आप कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं मजिस्ट्रेट को in relation to the case. उसके साथ आप सेक्शन 156 सबसेक्शन 3 की एप्लीकेशन मूव कर सकते हैं for obtaining the directions for investigation. तो कब आप कंप्लेंट फाइल करेंगे तो मजिस्ट्रेट उसको कंप्लेंट पे कॉग्निजेंस भी ले सकता है, या फिर इंस्टेड ऑफ टेकिंग कॉग्निजेंस वो 156 सबसेक्शन 3 की एप्लीकेशन के ऊपर ऑर्डर्स भी पास कर सकता है, राइट।
Yusuf versus Afaq Jahan 2005 supreme court, Mohammad Yusuf versus Afaq Jahan 2005 supreme court. Supreme court ने इस केस के अंदर कहा कि कब 156 सबसेक्शन 3 के अंदर मजिस्ट्रेट ऑर्डर पास करता है for the lodging of for the investigation, police officer bound है एफआईआर को लॉन्च करने के लिए। उन्होंने क्लियर किया एक पॉइंट को और ऐड कर कर, इवन दो इन डायरेक्शंस के अंदर मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर पास नहीं करा कि एफआईआर को लॉन्च करो, बट कोर्ट ने ऑर्डर पास किया कि इन्वेस्टिगेशन करो, फिर भी पुलिस ऑफिसर बाउंड है एफआईआर को लॉन्च करने के। तो even though the magistrate has omitted to pass the orders for the registration of the FIR but has passed the orders for the investigation of the offence, still the police officer is bound to lodge the FIR first and then commence with the investigation. Third remedy है आपके पास। फोर रेमेडी है, फोर्थ है, आप आर्टिकल 226 एंड आर्टिकल 32 के अंदर जा सकते हैं हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के पास for obtaining the directions for the lodging of the FIR, क्योंकि it's a violation of Article 21. अगर आपका क्रिमिनल लॉ मोशन में नहीं आ रहा है तो ये आर्टिकल 21 की वॉयलेशन है। तो यहाँ पर आप रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं to the high court and to the Supreme Court for the lodging of the FIR. तो आपके पास ये चार रेमेडीज बनती हैं। तो आप इन चार रेमेडीज को पॉइंट्स के अंदर लिखेंगे, हेडिंग देकर लिखेंगे और हेडिंग को मार्क करेंगे कि सो that examiner को पेपर चेक करने की ही जरूरत ना पड़े, उसको दूर से पता चल जाए कि इसने ये सारे पॉइंट्स लिखे हैं, let's give him the marks. उसके बाद आप कंक्लूजन लिखेंगे। कंक्लूजन के अंदर आपका आप कंक्लूड करेंगे, अगर आपके पास समय बचता है तो पुलिस ऑफिसर की आप लायबिलिटी के ऊपर आप क्वेश्चन लिख सकते हैं, only in 2 lines. Don't waste your time on introduction and conclusion. सिर्फ 2 लाइनों के अंदर आपको इसको नोट डाउन करना है और 2 लाइनों में आपको क्या कैसे लिखना है, आपको सरल सी भाषा में आपको यहाँ पर कोट करना है कि that as already discussed above, police officer is bound to lodge an FIR. If he refuses to lodge the FIR, then he can be held liable under section 166 and in relation to sexual offences under section 166A of the IPC. बस खत्म। Stick to the question, के बाहर नहीं आना है आप। हमारे मुताबिक ये जो थर्ड क्वेश्चन है इसके ये एसेंशियल्स बनते हैं आपके। अभी आपका होमवर्क है, कल आप घर से इसको इसी पैटर्न में लिख कर लेकर आए।
राइट। एक क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, आप घर में जाएं, बुक रीड करें, इस, इसी पैटर्न पे ड्राफ्ट करें। कल से हम आपको 20-20 क्वेश्चंस के सिनॉप्सिस दिया करेंगे, ऐसे ही डिस्कस करेंगे। और आपको घर में जाकर जो टॉपिक कहेंगे उसकी किताब पढ़नी है, जजमेंट के साथ टेस्ट नहीं है ये आपका, ये नोट्स हैं आपके। आपको आंसर फ्रेमिंग करनी है। 10 marker question not more than one and half page के अंदर आपको कंप्लीट करना है और 2 पेजेस के अंदर आपको कंप्लीट। तो this is the question, this is the first question which we are giving to you. आप ये ड्राफ्ट करेंगे। एंड दूसरा, I am giving you fifth question. Discuss the concept of uploading of FIR and at what stage the accused is entitled to receive the copy of FIR. Supreme Court की जजमेंट है, इसके अंदर आप लिख कर लेकर आएंगे, राइट। तो कल हम इसके ऊपर आगे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। I hope so आप इसको समझ गए होंगे।